ताजनगरी का जिला अस्पताल इन दिनों चिकित्सकों की कमी एवं ईएनटी एवं नेत्र रोग विभाग में खराब पड़ी मशीनों के चलते बदहाली दौर से गुजर रहा है। खराब मशीनों को बार बार रिपेयर कर काम चलाया जा रहा है, लेकिन इस ओर किसी भी आला अधिकारी का ध्यान नहीं है।
ताज नगरी का जिला अस्पताल इन दिनों डॉक्टर्स की कमी एवं ईएनटी व नेत्र रोग विभाग में खराब पड़ी मशीनों के चलते बदहाली के दौर से गुजर रहा है। कई बार तो मरीजों को बेरंग वापस लौटना पड़ता है। खराब मशीनों को बार बार रिपेयर कर काम चलाया जा रहा है, लेकिन इस ओर किसी भी आला अधिकारी का ध्यान नहीं जा रहा। जून जुलाई की गर्मी की चिंता अभी से सताने लगी है। जिला अस्पताल में दिसंबर के महीने में फाइव स्टार रेटिंग के रिमोट से संचालित लाखों रुपए के दो सौ पचासी पंखों को इंस्टॉल किया जा रहा है, लेकिन दिसंबर के महीने में इंस्टॉल किए जा रहे ये रिमोट से संचालित फाइव स्टार रेटिंग के पंखे ऐसे लग रहे हैं जैसे मानो किसी को चिढ़ा रहे हों। जुलाई 2018 में छियानवे दशमलव आठ सात लाख रुपए की लागत से एमआरआई भवन बनकर तैयार हो गया था, लेकिन 2022 के अंत तक जिला अस्पताल का एमआरआई मशीन का इंतजार कर रहा है, जिससे कहीं न कहीं ताजनगरी के हजारों गरीब मरीजों को राहत मिल सकती थी। फिलहाल जिला अस्पताल के अधिकारियों का कहना है कि रिमोट से संचालित ये फाइव स्टार रेटिंग वाले पंखे शासन स्तर से उनको आवंटित किए गए हैं। अधिकारियों का मानना है कि फाइव स्टार रेटिंग और कम वाट के होने के चलते ये पंखे काफी हद तक बिजली की बचत करेंगे।
हाँ ये मुख्यालय से लखनऊ स्तर से जिला चिकित्सालय आगरा के लिए दो सौ पचासी पंखे प्राप्त हुए हैं और ये यही कह के लगवाए जा रहे हैं कि इससे एनर्जी बचेगी। फिर दो सौ पचासी पंखे हमें प्राप्त हो गए।
सर ये रिमोट संचालित है?
हाँ सभी पंखे रिमोट संचालित हैं।
कितने वाट के बताए जा रहे हैं?
अब उसमें पैंतीस वाट के बताए गए हैं और एक साल की इनकी गारंटी है।
कहीं ना कहीं जिला अस्पताल में जिस तरह नए दो सौ पचासी पंखों के इंस्टॉलेशन का कार्य चल रहा है, ऐसे में उतारे जाने वाले पुराने सही दो सौ पचासी पंखों का इस्तेमाल कहाँ होगा या फिर इन सभी पंखों को स्टोर रूम के कबाड़ में रख दिया जाएगा, ये एक बड़ा सवाल है। Anil Singh, Sea News, Agra.